ठीक है, मैंने आपको लास्ट Lecture में पढ़ाया था फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन मैंने आपको पढ़ाया था कि स्पर्म और एग दोनों आके एक दूसरे से मिलते हैं, तब बनता है जाइगोट। वहीं से आज हम कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए कि ये पहला सेल बना था और ये उसके अंदर का न्यूक्लियस था। इसे हम क्या कह रहे थे? जाइगोट कह रहे थे, ठीक है। और तुमको पता है कि जाइगोट डिप्लॉइड है, राइट। और जाइगोट के बाहर आप अगर देखोगे तो जाइगोट के बाहर अभी भी जोना पेलुसिडा बना हुआ है। ये देखिए, ये जाइगोट के बाहर अभी भी क्या बना हुआ है? जोना पेलुसिडा बना हुआ है। अब क्या होता है, आगे जाके ये जाइगोट दो में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐसे बनाने जा रहा हूं कि ये जाइगोट था, ठीक है। अब ये जाइगोट दो में डिवाइड होता है, ये जाइगोट था तो ये दो में डिवाइड होगा, तो यहाँ पे बीच में से डिवीजन होगा। ये देखिए, ये ऐसा डिवीजन होगा बीच में से। मैं, मैं दूसरा कलर यूज करता हूँ, ज्यादा बेटर लगेगा आपको। ये बीच में से डिवाइड हो रहा है। तो जब भी पहला सेल जब बीच में से डिवाइड होता है ना, इस प्लेन को, उस प्लेन को हम बोलते हैं मेरिडियोनल प्लेन। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, इस प्लेन को हम बोल रहे हैं मेरिडियोनल प्लेन, ठीक है। बीच में से डिवाइड हुआ एकदम सीधा, और तब जाके मेरे को दो ब्लास्टोमियर मिला आगे जाके। तो ये मेरे को आगे जाके दो सेल, दो मिले, दो सेल मिले। तो ये दो सेल जो मिले, एक ये और एक ये, ये दो मिला मेरे को, ठीक है। ये इस सेल को मैं बोलूंगा टू सेल स्टेज, ठीक है। पहला वाला क्या था? वन सेल स्टेज, ठीक है। ये था जाइगोट, ये क्या हो गया? Two cell stage, two cell stage. तो टू सेल स्टेज जब होता है तब वो दो का आगे जाके चार बनता है। तो जब दो का आगे जाके चार बनेगा तब वो डिवीजन कैसा होगा कि पहले वाला सेल का डिवीजन मेरिडियोनल प्लेन पे होगा, मेरिडियोनल प्लेन मतलब सीधा, और दूसरे वाले सेल का डिवीजन इक्वेटोरियल प्लेन पे होगा, ऐसे हॉरिजॉन्टल, ठीक है, इक्वेटोरियल प्लेन पे हो रहा है। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, ओके, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं कि पहले सेल, ये, ये जो दूसरा वाला है इसको हम इक्वेटोरियल प्लेन कह रहे हैं।
और पहला वाला सेल का जो डिवीजन हो रहा है वो कैसा हो रहा है? मेरिडियोनल प्लेन पे हो रहा है। एक बार वापस से मैं रिपीट कर रहा हूं। मैंने ये कहा कि जब ये पहला सेल बनता है जाइगोट, फिर वो जाइगोट आगे जाके डिवाइड होता है दो सेल में, फिर वो दो का चार बनता है, फिर चार का आठ बनता है, आठ का सोलह, बत्तीस, चौसठ, ऐसे होता है। मैं कह रहा हूं कि जब ये पहला सेल होता है जाइगोट, जब वो डिवाइड होता है, तो जब वो डिवाइड होता है तो वो एकदम सीधा बीच में से होता है। तो वो जो प्लेन है ना, उस प्लेन को हम बोलते हैं मेरिडियोनल प्लेन। मेरिडियोनल प्लेन मतलब एकदम सेल के एकदम बीच में से डिवीजन हो रहा है। तब जाके आपको दो सेल मिलेंगे। अब दो सेल स्टेज है। अब सेकेंड क्लीवेज डिवीजन आया। ये फर्स्ट क्लीवेज डिवीजन था। ये कौन सा था? ये फर्स्ट क्लीवेज डिवीजन था। मैं यहां पे लिखता हूं, ये फर्स्ट क्लीवेज डिवीजन था। अभी सेकेंड क्लीवेज डिवीजन जब होगा तब ये आगे जाके आपको चार सेल मिलेगा। ये ये देखिए, ये चार सेल मिलेगा। तो ये वाले सेल स्टेज को बोलेंगे हम फोर सेल स्टेज। ठीक है, तो ये जो दूसरा डिवीजन हो रहा है ये सेकेंड क्लीवेज डिवीजन है। ठीक है, तो मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं कि पहला डिवीजन कैसा होता है? सीधा। तो वो जो पहला डिवाइड हो रहा है ना सीधा, वो प्लेन को बोलते हैं मेरिडियोनल प्लेन। तब वो एक का दो बना। अब जब दो सेल बन गए तब उसमें पहला सेल डिवाइड होगा मेरिडियोनल प्लेन पे से, दूसरा सेल डिवाइड होगा इक्वेटोरियल प्लेन पे से। दूसरा वाला इक्वेटोरियल प्लेन पे से डिवाइड होगा, मतलब हॉरिजॉन्टल, और पहला सेल वर्टिकल। तो एक इक्वेटोरियल प्लेन से और एक मेरिडियोनल प्लेन से, तो ये दोनों भी प्लेन एक दूसरे को परपेंडिकुलर ही हो रही है ऑलमोस्ट। देखो ये इक्वेटोरियल प्लेन से और ये मेरिडियोनल प्लेन से, इसके लिए जो सेकेंड क्लीवेज डिवीजन होता है, इसको हम रोटेशनल डिवीजन भी बोलते हैं, क्योंकि एक सीधा हो रहा है और दूसरा स्लांटेड हो रहा है, ऐसा हॉरिजॉन्टल, समझ रहे हो? एक सीधा हो रहा है और दूसरा ऐसा हो रहा है डिवीजन। इसके लिए सेकेंड क्लीवेज डिवीजन को हम एक और नाम से क्या कह देते हैं, इसको हम रोटेशनल डिवीजन भी कह देते हैं। बोलो, ये बात समझ में आई आपको निकिता, गरिमा?
Yes.
ठीक है। अब ऐसे करके देखो, जो सेकंड क्लीवेज डिवीजन होता है तो तुमको दो का चार सेल मिलता है, फिर चार का आठ मिलेगा, राइट? तो ऐसे कर करके होते जाएगा, बट तुमको सिर्फ इतना याद रखना है कि क्या हो रहा है। अब याद रखना कि बाहर जोना पेलुसिडा होगा, जोना पेलुसिडा बाहर होगा, नो डाउट। ये देखिए, ये बाहर से मैंने जोना पेलुसिडा बनाया, तो जोना पेलुसिडा जैसा है वैसा का वैसा ही रहेगा। देखो यहाँ पे भी जोना पेलुसिडा, एक सेकंड, अगर आप यहाँ पे भी देखो तो जोना पेलुसिडा है बाहर। साइज देख रहे हो, साइज, साइज सेम है, जोना पेलुसिडा बढ़ ही नहीं रहा है, जितना है उतना ही है। मतलब मैं आगे आऊंगा इस बात पे, पर फिलहाल इतना देखो कि बाहर ये जो ब्लू कलर का लाइन है, इसे हम कहेंगे जोना पेलुसिडा, ठीक है। और अंदर के जो न्यूली फॉर्म सेल्स है, जो नए नए सेल्स अंदर बने हैं, ये और ये, ये नए सेल्स को हम बोलते हैं ब्लास्टोमियर, ब्लास्टोमियर कहते हैं नए सेल्स को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो अब ऐसा हो रहा है कि ये आगे जाके देखो, जोना पेलुसिडा का साइज सेम है, उसमें कोई बढ़ावत नहीं हो रही है। Two four eight sixty.
देखिए तो पहला सेल जब डिवाइड होगा तो आपको कितने ब्लास्टोमियर मिलेंगे? दो ब्लास्टोमियर मिले। फिर दो ब्लास्टोमियर के बाद कितने ब्लास्टोमियर मिलेंगे?
चार।
चार ब्लास्टोमियर मिलेंगे। फिर चार के बाद कितने मिलेंगे?
आठ।
आठ मिलेंगे। आठ के बाद सोलह, उसके बाद बत्तीस, और उसके बाद लास्ट में चौसठ सेल का स्टेज मिलता है, सिक्सटी फोर। ठीक है, मैं एक एक बार करके लिख दे रहा हूं। तो ये जाइगोट के बाद टू सेल स्टेज, फिर फोर सेल स्टेज, फिर एट सेल स्टेज, फिर सिक्सटीन सेल स्टेज। तो जो सिक्सटीन सेल स्टेज होता है इसको अर्ली मोरुला भी कहते हैं, अर्ली मोरुला। फिर ये है थर्टी टू सेल स्टेज, इसे लेट मोरुला भी कहते हैं।
और बाद में 64 सेल स्टेज आ जाता है, जिसे हम ब्लास्टुला या ब्लास्टोसिस्ट भी कहते हैं। ये देखिए, तो मैं यहाँ पे आपको क्लीवेज, क्लीवेज का मतलब होता है ब्रेकडाउन। पहला सेल बनता है जाइगोट, जाइगोट डिवाइड होगा दो सेल में, दो से चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ, ऐसे कर करके डिवाइड होता है। पर मैं यहाँ पे तीन चार चीजें बोलूँगा जो बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए। आप अगर देखोगे यहाँ पे तो सबसे पहला डिफरेंस आपने क्या देखा कि जितना साइज का जाइगोट है ना, उतना ही साइज का ये भी है, ब्लास्टोसिस्ट भी है। समझ रहे हो? मैं थोड़ा बड़ा बनाता हूं, मैं, मैं मतलब आप सिर्फ समझो, मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूं कि जितना साइज का जाइगोट है उतना ही साइज वो चौसठ सेल का भी उतना मिला के सबका उतना ही बनेगा। मतलब साइटोप्लाज्म का साइज उतना ही है, खाली बस न्यूक्लियस बनते जा रहा है, डीएनए का कंटेंट डबल टिबल होते जा रहा है। वापस से रिपीट करता हूं मैं, देखो जैसे कि यहाँ पे तुम देखोगे, अगर यहाँ पे, यहाँ पे मैं न्यू पेज पे बताता हूं, देखो जितना साइज मैं यहाँ पे बनाऊंगा, ये है जाइगोट और ये उसके अंदर का न्यूक्लियस, ठीक है, और जाइगोट के बाहर क्या है, जोना पेलुसिडा है। उतना ही साइज, उतना ही साइज वो ब्लास्टोसिस्ट का भी है, सेम है साइज। देखो बस फर्क क्या है कि ये 64 सेल स्टेज है, देखो ये दिख रहा है आपको, और बाहर की तरफ ये कुछ सेल्स बाहर की तरफ है। फर्क समझ रहे हो? जितना साइज जाइगोट का है मिला के उतना ही साइज ये पूरे के पूरे 64 सेल का मिलाओगे ना उतना ही साइज है, साइज सेम है।
तो मेरा गरिमा या निकिता आप लोग से क्वेश्चन है कि क्या साइटोप्लाज्म का कंटेंट बढ़ा है क्या सेल में? साइटोप्लाज्म उतना ही है,
No sir. Yes sir.
खाली डीएनए का नंबर बढ़ते जा रहा है, बस खाली डीएनए का नंबर बढ़ते जा रहा है। मतलब इसमें एक डीएनए था तो ये 64 सेल स्टेज है, तो इसमें कितना डीएनए होगा?
Sixty four.
पर जितना साइटोप्लाज्म एक जाइगोट के अंदर है उतना ही सेम साइटोप्लाज्म ये पूरे के पूरे 64 सेल को मिला के है तो सेम है। मतलब यहाँ पे तुमको सेल साइकिल पता होगा कि सेल साइकिल के अंदर एक फेज आता है जी वन फेज, फिर एक आता है एस फेज, एक आता है जी टू फेज और फिर एक आता है एम फेज और फिर वापस से जी वन फेज। ये याद है कुछ तुम लोगों को?
Yes sir.
तो इस केस में ना ये जी वन फेज से लेकर ये जी टू फेज तक का जो पीरियड है, इस पीरियड को हम कहते हैं इंटरफेज। इस फेज में सेल डिवाइड तो नहीं होता है पर सेल प्रिपेयर हो रहा है यहाँ पे। तो मैं कहूँगा कि देखो जी वन फेज और जी टू फेज में ना सेल का साइज बड़ा होता है और एस फेज में डीएनए डबल होता है। डीएनए डबल मतलब डीएनए का सिंथेसिस होता है। सिंथेसिस का मतलब होता है एस। तो मेरा बोलने का मतलब है कि खा-, यहाँ पे जी वन फेज और जी टू फेज नहीं हुआ है, नहीं हुआ है, सिर्फ और सिर्फ एम फेज ही, सॉरी, सिर्फ और सिर्फ एस फेज हुआ है बस। क्योंकि एस फेज में किसका सिंथेसिस होता है गरिमा निकिता?
DNA.
किसका?
DNA.
डीएनए का। तो बस सिर्फ एस फेज हुआ है, सिर्फ डीएनए वाला फेज ही हुआ है, जी वन फेज और जी टू फेज नहीं हुआ है सेल साइकिल का। इसके लिए सेल का साइज पूरा चौसठ सेल मिलाओगे ना तो उसका साइज सेम है जितना जाइगोट का साइज है। ये बात समझ में आ रही है आपको? पहली चीज।
Yes sir.
तो तुम लोग यहाँ पे एक चीज याद रखना कि पूरे के पूरे, पूरे के पूरे क्लीवेज डिवीजन के अंदर जितना साइटोप्लाज्मिक कंटेंट जाइगोट के अंदर है उतना ही साइटोप्लाज्मिक कंटेंट ये पूरे के पूरे चौसठ सेल मिला के उतना ही साइटोप्लाज्म है। तो साइटोप्लाज्म का नंबर इक्वल है, जितना जाइगोट में है उतना ही साइटोप्लाज्म पूरा 64 सेल का मिलाओगे उतना ही साइटोप्लाज्म है। फर्क किसमें आ रहा है? सिर्फ डीएनए में आ रहा है। डीएनए का कंटेंट ज्यादा है, जाइगोट में एक ही डीएनए है तो ब्लास्टोसिस्ट के अंदर चौसठ डीएनए है। बोलो ये बात समझ में आ गई गरिमा निकिता?
Yes sir.
Okay, अब दूसरा टॉपिक में आ रहा हूं। मैंने फिर यहाँ पे एक दूसरी चीज एक और बताई है कि पहला डिवीजन देखो, हमारा जो एग है, ठीक है, यहाँ पे देखिए, हमारा जो एग है, हमारा एग ए लेसिथल है। ए लेसिथल का मतलब होता है कि एग के अंदर योक एब्सेंट है। योक पता है, जैसे अंडा खाते हैं ना, अंडा, मुर्गी का अंडा होता है तो उसमें योक होता है पीला कलर का।
Yes. Yes sir.
तो अगर योक होता है तो उसको बोलते हैं मैक्रोलेसिथल। अगर योक होता है तो मैक्रोलेसिथल है, पर यहाँ पे योक है ही नहीं, इसके लिए ए लेसिथल। ए मतलब एब्सेंट, योक है ही नहीं। दूसरा, हमारा एग नॉन क्लेडॉइक है। नॉन क्लेडॉइक का मतलब होता है कि हमारे एग में शेल जो है वो एब्सेंट है। मैं यहां पे लिखता हूं इससे, हमारे अंडे के बाहर शेल है ही नहीं, शेल इज एब्सेंट। ये पार्ट समझा?
Yes sir.
अब क्योंकि हमारे एग के अंदर योक है ही नहीं, इसके लिए हमारे एग का जो डिवीजन होता है ना जाइगोट का, वो पूरा कंप्लीट डिवीजन होता है, एकदम बीच में से जाइगोट पूरा का पूरा इक्वल दो पार्ट में टूटता है। ऐसे डिवीजन को हम बोलते हैं होलोब्लास्टिक डिवीजन। भले ही मैं ये प्लेन पे से मेरिडियनल प्लेन हो रहा है, बट ऐसे डिवीजन को मैं यहाँ पे लिखूंगा होलोब्लास्टिक डिवीजन। होलोब्लास्टिक क्लीवेज बोलूंगा तो ज्यादा अच्छा है। होलोब्लास्टिक क्लीवेज का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि एक जाइगोट पूरा कंप्लीटली दो इक्वल पार्ट में टूट रहा है, क्योंकि बीच में योक है ही नहीं। हमारा एग एलेसिथल है, हमारे एग में योक है ही नहीं, इसके लिए ब्लास्ट जो जाइगोट है वो पूरा कंप्लीटली बीच में से दो इक्वल पार्ट में टूट रहा है और आपको दो ब्लास्टोमियर मिल रहा है। पर जिनमें योक होता है उनमें कंप्लीट डिवीजन होगा कि इनकम्प्लीट डिवीजन होगा, बताइए? इनकम्प्लीट होगा, तो उस डिवीजन को हम बोलते हैं मीरोब्लास्टिक, मीरोब्लास्टिक कहते हैं। ठीक है, मैं यहां पे सिर्फ आपके समझने के लिए लिख रहा हूं मीरोब्लास्टिक। ये उनके अंदर होता है जिनके अंदर योक होता है, जिनका एग कैसा होता है, लेसिथल एग होता है। ये बस आपके समझने के लिए मैं लिख रहा हूं कि जिनका एग लेसिथल है, मतलब जिनके एग में योक है, उनके केस में जाइगोट पूरी तरह से कंप्लीटली इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होता है। तो वैसे टाइप के डिवीजन को हम मेरोब्लास्टिक क्लीवेज कहते हैं। पर क्योंकि हमारे अंदर योक है ही नहीं, तो जाइगोट कंप्लीटली बीच में से दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, <clears throat> तो ऐसे डिवीजन को हम होलोब्लास्टिक कहते हैं। ये समझ में आया आपको निकिता, गरिमा?
Yes sir.
ओके, ये पहला चीज। और एग के बारे में आपने एक चीज और देख ली कि हमारा एग नॉन क्लेडोइक है, मतलब हमारे एग के बाहर, एग मतलब फीमेल जो एग प्रोड्यूस करती है, तो हमारे एग के बाहर तो कोई शेल नहीं है, पर अगर आप बर्ड्स का देखोगे तो उनके एग के बाहर क्या होता है, शेल होता है, तो उनके एग को क्लेडोइक एग कहते हैं। क्लेडोइक का मतलब है शेल्ड एग्स। मैंने नॉन क्लेडोइक कहा है मतलब हमारे यहाँ पे शेल एब्सेंट है हमारे एग के बाहर, पर बाकी के जो एनिमल्स है, बर्ड्स, रेप्टाइल्स, ठीक है, मगरमच्छ, अ, कोई भी, कोई भी बर्ड है, उनका क्लेडोइक एग है, हमारा नॉन क्लेडोइक एग है। ये दो पॉइंट एग से रिलेटेड याद रखना आप लोग, ठीक है।
Yes sir.
अब इसके अंदर मैं तीन चीजें ऐड करूंगा इसी पार्ट में। यहां देखिए, ये जो डिवीजन हो रहा है ना, आप तो यही सोचोगे कि भैया एक का दो हो रहा है, दो का चार हो रहा है, चार का आठ हो रहा है, आठ का सोलह हो रहा है, मतलब ये ज्योमेट्रिक एल्गोरिदम में जा रहा है। अगर एक का, यहां पे मैं व्हाइट से लिखता हूं, देखो, अगर एक का दो होता है, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोलह, सोलह का बत्तीस, बत्तीस का चौसठ, ऐसे करते करते जो होता है उसको हम बोलते हैं ज्योमेट्रिक एल्गोरिदम। ठीक है, हम कहते हैं ज्योमेट्रिक एल्गोरिदम। पर अगर एक का दो हुआ, दो का तीन हुआ, तीन का चार, पांच, छह, सात, आठ, अगर ऐसे होता है तो उसको हम बोलते हैं एरिथमेटिक, एरिथमेटिक एल्गोरिदम।
ठीक है। और हमारे केस में कैसा होता है, हमारे केस में, हमारे केस में अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं तो ऐसा नहीं है कि पहला सेल जाके दो में डिवाइड हो गया, बराबर। पहला क्लीवेज डिवीजन होता है तो एक का दो मिलता है, नो डाउट। पहले क्लीवेज डिवीजन को लगभग 24 घंटा लगता है, 24 आवर्स लगते हैं। मैं वो भी लिख दे रहा हूं, कितना, 24 आवर्स लगते हैं पहले क्लीवेज डिवीजन को होने के लिए। और जरा मेरा आप दोनों से क्वेश्चन है कि प्लीज मुझे बताइए कि पहले क्लीवेज डिवीजन में कौन सा सेंट्रियोल लगेगा?
Proximal centriole.
Very good, proximal centriole, जो कि किसका था, एग का कि स्पर्म का?
Sperm.
Very good. तो पहले क्लीवेज डिवीजन के अंदर प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल लगा, और ये प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल किसका था? स्पर्म का था। ठीक है, अब मैं वापस आ रहा हूं। अब जब ये टू सेल स्टेज हो गया ना, तब ऐसा देखो दो सेल है अभी, ठीक है, एक का दो बना। तो जब दो बनता है तो ऐसा नहीं है कि दोनों सेल एक ही टाइम पे डिवाइड होके चार बन जाएँगे। कभी बहुत चांसेस है कि पहला सेल एक बार डिवाइड होगा, फिर उसके बाद कुछ, उसके कुछ टाइम बाद दूसरा सेल डिवाइड होगा। मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया कि एक सेल दो में डिवाइड हुआ, ये बराबर है, ठीक है, पर जब दूसरा डिवीजन होता है तो कई बार ऐसा हो, कई बार क्या हमेशा ऐसे होता है कि दो में से कोई एक सेल पहले डिवाइड होगा, उसके कुछ टाइम बाद दूसरा सेल डिवाइड होगा। तो जैसे कि मान लो मैं इधर ये वाला सेल बना रहा हूं, ये वाला, ये वाला सेल बना रहा हूं, तो ये वाला सेल पहले डिवाइड हुआ दो में, और ये वाला सेल अभी कुछ टाइम बाद डिवाइड होगा, तो ये अभी भी वैसा का वैसा ही है। दिख रहा है आपको?
Yes, sir.
मतलब मेरा बोलने का मतलब है कि दोनों भी सेल एक ही टाइम पे डिवाइड नहीं होते, कोई एक सेल पहले डिवाइड होगा और दूसरा सेल कुछ टाइम बाद डिवाइड होगा। तो यहाँ पे बीच में मेरे को कौन सा स्टेज मिला? थ्री सेल स्टेज भी मिला कि नहीं बताइए?
Yes, sir.
तो ऐसे टाइप के डिवीजन को हम कहते हैं इनडिटर्मिनेंट डिवीजन। इनडिटर्मिनेंट का मतलब होता है कि को, कि को सेल जो है वो एक टाइम पे डिवाइड नहीं हो रहे, सारे सेल अपने मर्जी से डिवाइड हो रहे हैं। इनडिटर्मिनेंट बोलूँगा मैं। इनडिटर्मिनेंट डिवीजन का मतलब है कि ऐसा नहीं है कि सारे सेल्स एक ही टाइम पे एक साथ डिवाइड होंगे, नहीं, ये दोनों भी सेल ब्लास्टोमियर है, ठीक है। जो नए सेल बनते हैं ना उनको हम बोलते हैं ब्लास्टोमियर। जैसे जाइगोट था वो पहले डिवाइड हुआ दो ब्लास्टोमियर में, फिर वो दो ब्लास्टोमियर से चार मिलते हैं, ये तो आपको पता है, पर बीच में थ्री सेल स्टेज भी आएगा, तब ये आगे जाके दो में डिवाइड होगा। तो जब ये आगे जाके दो में डिवाइड होगा थोड़े टाइम बाद, तब आपको ये फोर सेल स्टेज मिलेगा। ये देखिए, तो अब ये जाके क्या आया, फोर सेल स्टेज आया। तो डिवीजन इनडिटर्मिनेंट है, मतलब सारे सेल्स एक दूसरे पर निर्भर नहीं करते। इनडिटर्मिनेंट मतलब दे आर नॉट डिपेंडेंट, कि ऐसा नहीं है कि भाई वो सेल डिवाइड हो रहा है मैं भी हो जाऊँ, नहीं, जब मर्जी करेगी तब डिवाइड हो गए। तो बीच में आपको बीच बीच में three cell stage, five cell stage भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ इवन नंबर में ही दिख रहा है, नहीं, बीच बीच में आपको ऑड नंबर भी दिखेगा। बोलो ये समझ में आ रहा है आपको?
Yes sir.
तो ऐसा डिवीजन, तो मतलब जो क्लीवेज डिवीजन हो रहा है जाइगोट का, वो कौन सा एल्गोरिदम फॉलो कर रहा है? ज्योमेट्रिक एल्गोरिदम की arithmetic algorithm?
Arithmetic.
Very good, arithmetic algorithm follow कर रहा है। तो याद रखना कि मैं यहाँ पे लिखूँगा कि cleavage division arithmetic algorithm follow कर रहा है, ये वाला, ये वाला फॉलो कर रहा है, ठीक है। दूसरा, क्या सारे सेल एक साथ एक ही टाइम पे डिवाइड हो रहे हैं कि अलग-अलग टाइम पे डिवाइड हो रहे हैं?
अलग अलग टाइम पे।
तो इसको हम बोलते हैं एसिंक्रोनस प्रोसेस। एसिंक्रोनस प्रोसेस। सिंक्रोनस, अगर मैं ए निकाल दूं, चलो मैंने ए निकाल दिया, सिंक्रोनस का मतलब होता है एक साथ, एसिंक्रोनस मतलब नहीं, एक साथ नहीं है। तो क्लीवेज डिवीजन एक टाइप का कैसा प्रोसेस है? एसिंक्रोनस प्रोसेस है। आई बात समझ में?
Yes sir.
तो मैंने तुम लोगों को क्या-क्या बताया कि हमारा जो क्लीवेज डिवीजन है, अगर मैं सिर्फ यहाँ पे पॉइंट लिखूं क्लीवेज डिवीजन का, कि हमारा क्लीवेज डिवीजन जो है मेन पॉइंट, ठीक है, मेन पॉइंट, हमारा क्लीवेज डिवीजन जो है ये एम्प्यूला से ही चालू हो जाता है, क्योंकि एम्प्यूला में ही जाइगोट बनता है ना,
Yes sir.
तो एम्प्यूला से ही क्लीवेज डिवीजन स्टार्ट हो जाता है। जैसे जैसे सेल डिवाइड हो रहा है वैसे वैसे वो माइग्रेट भी हो रहा है। सेल डिवाइड होते होते माइग्रेट हो रहा है। माइग्रेट किसकी तरफ हो रहा है? यूट्रस की तरफ हो रहा है, क्योंकि तुम लोग देख भी रहे हो कि ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है और ये फेलोपियन ट्यूब है और ये, ठीक है, ये तो दिख रहा है तुमको। तो अब यहाँ पे जैसे जैसे क्लीवेज डिवीजन हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे जाइगोट बना था तो ये आगे जाके टू सेल बन गया, फिर आगे जाके फोर सेल बन गया, फिर आगे जाके एट सेल बन गया, फिर आगे जाके बत्तीस सेल बन गया, फिर आगे जाके चौसठ सेल बन गया, ठीक है।
तो जैसे जैसे डिवीज़न हो रहा है वैसे वैसे माइग्रेट भी हो रहा है। और ये बाहर क्या था? जोना पेलुसिडा। दिख रहा है आप सब लोगों को जोना पेलुसिडा?
Yes sir.
तो इन लोगों को कौन आगे लेके जा रहा है बताइए? मतलब सेल डिवीज़न जैसे जैसे हो रहा है वैसे वैसे वो माइग्रेट भी हो रहा है कि नहीं?
Yes sir.
मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है कि आगे इनको कौन लेके जा रहा है?
Yes yes sir.
सीलिया। फेलोपियन ट्यूब की लाइनिंग में कौन सा सेल था? सीलिया था कि नहीं?
Yes sir. Yes sir.
तो ये देखो, हाँ कि हल्का हल्का सीलिया था अंदर, अंदर की तरफ़।
Yes sir.
ये देखो, ये सीलिया पुश कर रहा था। ये सिर्फ़ एग को ही नहीं, एम्ब्रियो को भी पुश करता है। ठीक है, एग एम्ब्रियो में फ़र्क बताता हूँ मैं आपको। एक चीज़ याद रखना कि नौ महीने का होता है प्रेगनेंसी, राइट? नौ महीने का। नौ महीने से नौ महीने में शुरू के पहला और दूसरे महीने में जो बच्चा होता है उसे एम्ब्रियो कहते हैं, और तीसरे महीने से लेकर नौवें महीने तक उसे फीटस कहते हैं, जब वो माँ के कोख में होता है। उसके बाद जब उसका जन्म होता है तो न्यू बॉर्न बेबी को कहते हैं नियोनेटल, नया बच्चा जो है, एक हफ़्ते तक। शुरू के एक हफ़्ते तक उस बच्चे को क्या कहेंगे जन्म के बाद? नियोनेटल। बाद में उसे कहेंगे इन्फेंट। इन्फेंट का मतलब होता है शुरू के एक साल तक, शुरू के एक साल तक उसे न्यू इन्फेंट कहेंगे और बाद में चिल्ड्रन कहेंगे। ये समझ रहे हो आप लोग?
Yes sir.
पहले एम्ब्रियो, शुरू के दो महीने तक एम्ब्रियो बोलोगे, फिर तीसरे महीने से नौवें महीने तक क्या कहोगे? फीटस। फिर नया बच्चा जैसे पैदा हुआ नियोनेटल एक हफ़्ते तक, फिर पहले साल तक क्या बोलेंगे उसको? इन्फेंट, और एक साल के बाद से उसे चिल्ड्रन कहेंगे। तो मैं यहाँ पे जाइगोट को एम्ब्रियो बोल सकता हूँ कि नहीं? मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, क्या मैं जाइगोट को एम्ब्रियो कह सकता हूँ? हाँ कह सकता हूँ, जाइगोट बना ना,
Yes sir.
जाइगोट हो गया, two cell stage, eight cell stage, sixteen, thirty two, ये सारे के सारे एम्ब्रियो ही तो कहलाएँगे। तो मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट लिख रहा था क्लीवेज डिवीज़न के बारे में कि क्लीवेज डिवीज़न जो होता है उसमें से ये जैसे जैसे एम्पुला में हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है, माइग्रेट हो रहा है यूट्रस की तरफ़, और क्लीवेज डिवीज़न एसिंक्रोनस प्रोसेस है। गरिमा या निकिता बताइए एसिंक्रोनस प्रोसेस का मतलब क्या होता है?
एसिंक्रोनस प्रोसेस का मतलब है कि सभी सेल एक टाइम पे डिवाइड नहीं हो रहे हैं, अलग अलग टाइम पे डिवाइड हो रहे हैं। समझ रहे हो? सिंक्रोनस का मतलब होता है एक साथ, एसिंक्रोनस मतलब बिना एक साथ, ठीक है? एसिंक्रोनस प्रोसेस के वजह से वो कौन सा एल्गोरिथम फॉलो कर रहे हैं?
Arithmetic.
एरिथमेटिक एल्गोरिथम फॉलो कर रहे हैं, मतलब वन टू थ्री फोर वाला, क्योंकि बीच बीच में आपको फिर थ्री सेल स्टेज और एट ऑड नंबर वाले स्टेज स्टेज भी मिलेंगे, तो एरिथमेटिक एल्गोरिथम फॉलो कर रहे हैं। उसके साथ होलोब्लास्टिक क्लीवेज होता है। होलोब्लास्टिक का मतलब होता है कि जाइगोट पूरा कंप्लीटली दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो रहा है, क्योंकि एग जो है उसमें योक नहीं है। हमारा एग कैसा है? एलेसिथल एग होने के वजह से जाइगोट कंप्लीटली डिवाइड होता है। होलोब्लास्टिक का मतलब होता है complete division of zygote, complete division of zygote. और इनडिटर्मिनेंट दिख रहा है, इनडिटर्मिनेंट, इनडिटर्मिनेंट क्लीवेज में बोलूँगा, मतलब सारे सेल एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं है। ये चीजें आपको क्लीवेज के बारे में याद रखनी है, ठीक है?
Yes sir.
अब याद रखिए, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि क्या जिस दिन फर्टिलाइजेशन होता है उसी दिन प्रेगनेंसी अचीव हो जाती है क्या?
No sir.
नहीं। किस दिन प्रेगनेंसी अचीव होती है?
जब इम्प्लांटेशन होता है।
वेरी गुड, जिस दिन इम्प्लांटेशन होता है। इम्प्लांटेशन मतलब जब ये पार्ट यहाँ पे टच करता है, जिस दिन ब्लास्टोसिस्ट, देखिए ब्लास्टोसिस्ट तो बन जाता है, अगर आप डे देखोगे ना, डे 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 को भी साथ में लेके चलते हैं।
Yes.
डे के लिए मैं यहाँ पे कौन सा कलर यूज करूँ, मैं यहाँ पे चलिए पर्पल पिंक यूज करता हूँ, ठीक है। तो जाइगोट 24 घंटे बाद बन रहा है, मतलब सेकेंड डे जाइगोट बना, third day four cell stage, third day, third day eight cell stage बना, फोर्थ डे बना ये, ये दोनों फोर्थ डे बने।
फोर्थ और फिफ्थ डे, और ये बना सिक्स्थ डे। ब्लास्टोसिस्ट कौन से दिन बना? सिक्स्थ डे पर बना है। ये मैं डे लिख रहा हूँ, सेकेंड डे, क्योंकि 24 घंटे के बाद हो रहा है ना, तो फर्टिलाइजेशन के अगले दिन बना zygo two cell stage. Third day पर क्या बना? फोर सेल स्टेज। ऐसे ही कर करके बन रहा है। तो छठे दिन ब्लास्टोसिस्ट बन गया, पर इंप्लांटेशन कौन से दिन होता है? आठवें दिन पर होता है। तो क्योंकि इंप्लांटेशन आठवें दिन हो रहा है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि एक से दो दिन तक, मतलब वो कौन सा दिन है? Sixth day and seventh day पर ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट खाली फ्लोट कर रहा है यूट्रस के अंदर, और तब तक उसको जो न्यूट्रिशन मिल रहा है वो कहाँ से मिल रहा है? यूट्रिन मिल्क से मिल रहा है। आपको मैंने बताया था ना कि एंडोमेट्रियम का वॉल सिक्रेटरी हो जाता है और वो कुछ केमिकल सिक्रेट करता है जिसको हम यूट्रिन मिल्क बोलते हैं, जो ब्लास्टोसिस्ट को नरिशमेंट देता है छठे और सातवें दिन, और आठवें दिन जाके इम्प्लांटेशन होता है।
Yes, sir.
मतलब आठवें दिन जाके ये ब्लास्टोसिस्ट जो कि 64 सेल स्टेज का है वो ऐसे इम्प्लांट होता है। मैं सिर्फ 64 सेल स्टेज बनाऊँगा। जिस दिन टच होता है उसको, उस प्रोसेस को बोलते हैं इम्प्लांटेशन, और उस दिन जाके प्रेगनेंसी अचीव होती है। ठीक है, उस दिन जाके प्रेगनेंसी अचीव होती है। तो फर्टिलाइजेशन के दिन प्रेगनेंसी नहीं अचीव हो रही है, जिस दिन इम्प्लांटेशन होता है, और ये प्रोसेस को हम इम्प्लांटेशन कहते हैं, और इम्प्लांटेशन होता है आठवें दिन, एट्थ डे पर इम्प्लांटेशन होता है। याद रखना ये चीज, नोट डाउन कर लो फटाक से। ठीक है, किया नोट डाउन?
गरिमा, निकिता, आप लोगों ने कर लिया नोट डाउन कि मैं रुकूं और?
यस सर कर लिया।
ओके ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, हम अगले स्लाइड पे जा रहे हैं। ब्लास्टोसिस्ट में बना रहा हूं, वैसे तो हम ब्लास्टुला बोलते हैं, पर ब्लास्टोसिस्ट ये वर्ड हम टिपिकली ह्यूमन के लिए वर्ड यूज करते हैं। अगर आप बाकी एनिमल्स जैसे काउ, बफेलो, इनके केस में आप ब्लास्टोसिस्ट वर्ड यूज नहीं कर सकते। तो याद रखना, ह्यूमन के केस में हम ब्लास्टोसिस्ट बोल सकते हैं, पर ये ब्लास्टोसिस्ट वर्ड आप किसी दूसरे एनिमल के लिए यूज नहीं कर सकते। मैं यहां पे लिख रहा हूं ब्लास्टोसिस्ट ओनली फॉर ह्यूमंस। अब देखिए, ब्लास्टोसिस्ट एक 64 सेल स्टेज है, ये छठे या सातवें दिन बन जाता है, दिन पे बन जाता है। अब ये कैसा होता है कि इसमें 64 सेल स्टेज है, मतलब इसमें कितने ब्लास्टोमियर्स है? 64 ब्लास्टोमियर्स है। 64 ब्लास्टोमियर, ब्लास्टोमियर मतलब न्यू, न्यू सेल्स, डॉटर सेल्स। तो इस केस में बाहर की तरफ जो सेल होती है इसे हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। ये बाहर वाली सेल है, तो बाहर वाली सेल को हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। ठीक है, ये सारी ट्रोफोब्लास्ट कहते हैं। ट्रोफोब्लास्ट वाला सेल बाहर की तरफ है, मैं इसको लेबल कर दे रहा हूं ये। और ट्रोफोब्लास्ट वाला सेल क्या बनाने के लिए काम आता है? इट फॉर्म्स, आगे जाके ये बनाएगा प्लासेंटा, आगे जाके ये सेल बनाएगा प्लासेंटा। ठीक है, उसके अंदर वाली जो सेल है ये वाली, वो मैं दूसरे कलर से बताता हूं, पिंक से बताता हूं।
अब मैं एक और कलर यूज करूंगा, that is, uh, I will use, uh, blue. ठीक है, अब आप जो अंदर वाली सेल देखोगे, अंदर वाली सेल को हम कहते हैं इनर सेल मास। ये पिंक भी ले लो या ब्लू भी ले लो, इसे हम क्या कहेंगे? Inner cell mass. Short form में लिखते हैं आई सी एम। इसका मतलब है, फुल फॉर्म है इनर सेल मास। और ये चीज क्या बनाने के लिए काम आती है? एम्ब्रियो, मतलब बेबी। ये एम्ब्रियो बनेगा। याद रखना कि ट्रोफोब्लास्ट बाहर का सेल है जो आगे जाके प्लासेंटा बनाएगा, और अंदर वाले सेल इनर सेल मास है जो एम्ब्रियो बनेगा। ये बीच में कैविटी बनती है, ये वाली कैविटी, इस कैविटी को हम कहते हैं ब्लास्टोसील। इस कैविटी को क्या कहते हैं हम? ब्लास्टोसील कहते हैं। ये स्ट्रक्चर आप याद रखना। और अभी भी बाहर जोना पेलुसिडा है, ये देखिए, ये बाहर से अभी भी क्या है, ये जोना पेलुसिडा है। तो मैं यहाँ पे लेबल कर दे रहा हूं इसको कि ये जो बाहर वाली लेयर है इसे हम कहेंगे जोना पेलुसिडा। पता है ये जोना पेलुसिडा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले की थी, क्योंकि जब तक ये जोना पेलुसिडा रहेगा ना, इंप्लांटेशन नहीं होगा। मेरी बात ध्यान, यहां पे आ जाओ, देखो यहां पे देखो पीछे, ये बाहर आपको दिख रहा है ब्लू कलर का लेयर। ये ब्लू कलर का लेयर क्या है एक्चुअली? ये ब्लू वाला लेयर देखो, मैं बाहर से बता रहा हूं ऐसे गोल गोल, वो क्या है?
Yes sir. Zona pellucida.
जोना। हाँ, तो जब तक जोना पेलुसिडा रहेगा ना, तब तक वो चीज टच नहीं करेगा वॉल को, मतलब इंप्लांटेशन नहीं होगा। पर सातवें दिन पे क्या होता है, सात, देखो यहां पे भी मैंने, यहां पे सब जगह पे मैंने जोना पेलुसिडा बनाया हुआ है। ये देखो जोना पेलुसिडा है, सब जगह पर जोना पेलुसिडा है, ठीक है। पर सातवें दिन पे क्या होता है, ये बनाता हूं, ये वाला इस पे ही बनाता हूं, इधर ही। सातवें दिन पर इनर सेल मास के कुछ सेल्स होते हैं जो ऊपर की तरफ है। ये पूरा अंदर की तरफ जो मैंने सेल बनाया वो इनर सेल मास है, नो डाउट। पर कुछ, कुछ इनर सेल मास जो ऊपर की तरफ है, उन सेल्स को हम कहते हैं सेल्स ऑफ रॉबर। मैं लिख देता हूं यहां पे, ठीक है, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, जो ऊपर वाले इनर सेल मास है ये इनर सेल मास ही है, बट इनको मैं स्पेसिफिकली क्या कहता हूं? सेल्स ऑफ रॉबर। और ये सेल्स ऑफ रॉबर है ना, कुछ प्रोटियोलाइटिक एंजाइम रिलीज करते हैं। जो वो एंजाइम क्या, हाँ मैं इधर लिख दे रहा हूं, ये क्या रिलीज करते हैं? दे रिलीज प्रोटियो, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला enzyme. So they will release proteolytic enzyme. और ये प्रोटियोलाइटिक एंजाइम क्या करेगा? जोना पेलुसिडा को ऊपर से थोड़ा तोड़ देगा। तो यही स्ट्रक्चर अगर आप ध्यान से देखो, यहां पे मैं अगर बनाता हूं, ये देखिए, यही इनर सेल मास ने कुछ रिलीज किया, ठीक है, और ये ट्रोफोब्लास्ट सेल्स था नो डाउट, ठीक है, ठीक है, इन्होंने कुछ रिलीज किया जिसके वजह से जोना पेलुसिडा देखो डाइजेस्ट हो गया, थोड़ा सा टूट गया। जोना पेलुसिडा टूटा क्यों? क्योंकि इनर सेल मास का जो ऊपर वाला सेल था, जिसको हम बोल रहे हैं सेल्स ऑफ रॉबर, उन्होंने कोई प्रोटियोलाइटिक एंजाइम रिलीज किया जिन्होंने जोना पेलुसिडा के ऊपर के पार्ट को डाइजेस्ट कर दिया, ब्रेक डाउन कर दिया, ताकि ये पूरा स्ट्रक्चर इसमें से बाहर निकल सके। तो आगे जाके ये स्ट्रक्चर कैसा होगा कि ये जोना पेलुसिडा देखो पूरा डाइजेस्ट हो चुका है और उसमें से बाहर निकल गया ये वाला पूरा स्ट्रक्चर। ये देखिए, ये पूरा स्ट्रक्चर जो है वो बाहर निकल गया। तो ये स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूं और ये अंदर का, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको?
Yes, sir.
इस प्रक्रिया को हम कहते हैं जोना हैचिंग।
इसे हम कहते हैं जोना हैचिंग। हैचिंग मतलब अंडा जैसे फूटता है ना, वैसा। हैचिंग का मतलब होता है फूटना। तो जोना हैचिंग जो होती है वो लगभग आठवें दिन पर होती है। इसके लिए इंप्लांटेशन आठवें दिन होगा। आ रही है मेरी बात समझ में? क्योंकि जब एक बार वो ब्लास्टोसिस्ट बाहर आ जाएगा जोना पेलुसिडा के, तो देखो यहाँ पे मैंने इसके लिए, मैंने यहाँ पे देखो क्या जोना पेलुसिडा बनाया है, बाहर ब्लू कलर का लेयर बनाया क्या मैंने, बताइए। मैंने, हाँ, मैंने यहाँ पे सब जगह जोना पेलुसिडा बनाया, पर मैंने यहाँ पे जोना पेलुसिडा नहीं बनाया, मतलब ऑलरेडी जोना हैचिंग हो चुकी है।
No sir.
जोना हैचिंग हो गई तभी तो ये इंप्लांट हो रहा है। ये चीज समझ में आई आप सब लोगों को? ये आगे जाके ये, फिर ये आगे जाके ऐसा हो जाएगा, ठीक है। एक बार जोना हैचिंग हो गई तब ये जो ट्रोफोब्लास्ट सेल्स है, ये ट्रोफोब्लास्ट सेल मैं बना रहा हूं वापस से, बाहर की तरफ वाले सेल्स, ये ट्रोफोब्लास्ट वाले सेल कुछ एंजाइम रिलीज करेंगे। ये ट्रोफोब्लास्ट सेल वाले क्या करेंगे, कुछ एंजाइम रिलीज करेंगे। मैं यहां पे लिखता हूं कि इन्होंने कुछ एंजाइम रिलीज किया और ये एंजाइम क्या करेगा, एंडोमेट्रियम के वॉल को डाइजेस्ट करेगा। ये देखो, ये एंडोमेट्रियम का वॉल था पूरा, उसको क्या कर रहा है, डाइजेस्ट कर रहा है ये। तो मैं इतना लिखूंगा कि ट्रोफोब्लास्ट के लेयर ने जो एंजाइम रिलीज किया, ये एंजाइम ने क्या किया, डाइजेस्ट किया। ये एंजाइम क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा किसको, एंडोमेट्रियम की वॉल को। और जब ये डाइजेस्ट क्यों करना चाहता है, ताकि एंडोमेट्रियम अंदर चला जाए, क्योंकि अंदर से मदर का ब्लड फ्लो है। तो ये अंदर से देखो, ये मदर का ब्लड फ्लो है और यहाँ पे एम्ब्रियो जो है वो मदर के ब्लड के कांटेक्ट में आना चाहता है, क्योंकि मदर के ब्लड में न्यूट्रिशन है, मदर के ब्लड में ऑक्सीजन है, न्यूट्रिएंट है। तो ये पूरा ब्लास्टोसिस्ट जो है वो अब जाके टच करेगा इसको, और जब ये टच कर जाएगा तो ये मदर के कांटेक्ट में आ जाएगा, तब हम कहते हैं इम्प्लांटेशन। तो ये जो इम्प्लांटेशन हो रहा है, ये इम्प्लांटेशन आठवें दिन पर हो रहा है, एट्थ डे पर हो रहा है। और जे-, जैसे ही इम्प्लांटेशन होता है, ठीक है, जैसे ही इम्प्लांटेशन अचीव होती है, जैसे इंप्लांटेशन होता है तब ये ट्रोफोब्लास्ट सेल एक हार्मोन रिलीज करते हैं जिसको हम बोलते हैं एचसीजी। एचसीजी का फुल फॉर्म है ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। ये हार्मोन ओवरी को बोलेगा कि भाई तू कॉर्पस लूटियम ओवरी के अंदर पता है कॉर्पस लूटियम था, तो ओवरी के कॉर्पस लूटियम को बोलेगा कि तू क्या रिलीज करता रहे, प्रोजेस्टेरॉन। और जब तक प्रोजेस्टेरॉन रहेगा प्रेगनेंसी मेंटेन रहेगी, प्रेगनेंसी मेंटेन रहेगी। इसके लिए प्रेगनेंसी के टाइम पे प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन का लेवल हाई रहता है, और तुमको पता है कि जब तक प्रोजेस्टेरॉन का लेवल हाई रहेगा तो तुमको पता है कि प्रोजेस्टेरॉन एफएसएच और एलएच को इनहिबिट करके रखता है। एफएसएच और एलएच को इनहिबिट करके रखेगा तो फॉलिकल्स बनेंगे क्या बताइए? अगर प्रोजेस्टेरॉन का लेवल हाई है तो क्या फॉलिकल्स बनेंगे जो एग, एग, एग वाले फॉलिकल थे? बताइए निकिता।
सर एक बार वापस बता सकते हैं?
हाँ मैं ये कह रहा हूं आपको कि इम्प्लांटेशन का मतलब तो पता है ना तुम्हें, टच हो।
Yes sir.
तो जब इम्प्लांटेशन होता है ना वो टाइम पर ये जो ट्रोफोब्लास्ट सेल है बाहर के, ये जो बाहर वाले सेल है इसको मैंने क्या बोला था, ट्रोफोब्लास्ट सेल बोला था, ठीक है। मैं इधर लिख भी दे रहा हूँ, ये बाहर वाले सेल्स को मैंने बोला था ट्रोफोब्लास्ट सेल। तो जैसे ही इम्प्लांटेशन होता है तब ये ट्रोफोब्लास्ट सेल्स दो चीजें सिक्रीट करते हैं। एक तो ये लोग एंजाइम रिलीज करते हैं जो एंडोमेट्रियम को और जाके तोड़ेगा ताकि ब्लास्टोसिस्ट जो है वो अंदर जाए एंडोमेट्रियम के। एंडोमेट्रियम को सिर्फ टच नहीं कर रहा है, वो जो 64 सेल का जो ब्लास्टोसिस्ट है ना वो पूरा अंदर आना चाहता है एंडोमेट्रियम के। देखो ये एंडोमेट्रियम है और ये ब्लास्टोसिस्ट है, तो ये ऐसे आते आते टच करेगा और धीरे धीरे अंदर भी चला जाएगा उसके। और अंदर क्यों जा रहा है? क्योंकि अंदर मदर का ब्लड फ्लो है, तो ये पूरा ब्लास्टोसिस्ट मदर के कांटेक्ट में आना चाहता है, मदर के ब्लड के कांटेक्ट में आना चाहता है, ताकि उसको मदर का ब्लड मिलेगा तो ऑक्सीजन न्यूट्रिएंट मिलेगा तो वो ग्रो होता जाएगा। ये चीज समझ में आया?
Yes sir.
इसके लिए वो ये एंजाइम रिलीज कर रहा है। दूसरा चीज मैंने बोला, यही ट्रोफोब्लास्ट सेल एक और हार्मोन रिलीज करता है इंप्लांटेशन के टाइम पे। जैसे ही टच होता है ना यही आफ्टर इंप्लांटेशन में लिखना चाहता हूं कि आफ्टर मतलब इंप्लांटेशन के बाद जैसे ही टच हुआ तब ये ट्रोफोब्लास्ट सेल ने क्या सिक्रेट किया, एक हार्मोन, उस हार्मोन का नाम है एचसीजी। ये एचसीजी हार्मोन तुरंत कॉर्पस लुटियम कॉर्पस लुटियम को मेंटेन करके रखेगा। ये ये कॉर्पस लुटियम को डीजनरेट होने नहीं देगा। आपको पता है मैं मेंस्ट्रुअल साइकिल में मैंने क्या बताया था, पहला प्राइमरी फॉलिकल था, फिर सेकेंडरी फॉलिकल, फिर टर्शरी फॉलिकल, फिर ग्राफियन फॉलिकल, फिर जब एग निकल गया तब कॉर्पस लुटियम बना, याद है?
Yes sir. Yes sir.
तो कॉर्पस लुटियम क्या हमेशा के लिए बना रहता था कि वो भी आगे जाके डीजनरेट हो जाता था? वो भी तो आगे जाके ब्रेकडाउन होके कॉर्पस एल्बिकन बन जाता था, याद है?
Yes sir.
तो कॉर्पस लुटियम होता था जो प्रोजेस्टेरॉन सिक्रेट करता था। तो कॉर्पस लुटियम अगर आगे जाके डीजनरेट हो जा रहा है, खत्म हो जा रहा है, तो प्रोजेस्टेरॉन भी क्या हमेशा रहता था कि उसका लेवल भी गिरता था? ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का मैं आपको बता रहा हूं। मैं देखो, मुझे यहां बताना पड़ेगा आपको। देखो अगर मैं ये ओवरी बना रहा हूं तो तुमको बताया था मैंने ओवरी में कि ये छोटा सा फॉलिकल है प्राइमरी, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी, फिर ग्राफियन फॉलिकल, फिर यहां से एग बाहर निकलता था, याद है?
Yes sir.
यहां से एग बाहर निकलता था। फिर ये जो बनता था इसको मैं बोलता था कॉर्पस लुटियम।
Corpus luteum.
पर कॉर्पस लुटियम हमेशा देखो कॉर्पस ये, ये था कॉर्पस लुटियम, नो डाउट, मैं इधर लिख भी देता हूं, चलो ये था कॉर्पस लुटियम। और ये कौन सा हार्मोन सिक्रेट करता था? प्रोजेस्टेरॉन।
Progesterone.
और प्रोजेस्टेरॉन जब तक होता था तो प्रोजेस्टेरॉन जो होता था ये अगला मेंस्ट्रुअल साइकिल आने नहीं देता था, क्योंकि प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन जो है वो एफएसएच और एलएच हार्मोन के लेवल को कम रखता था। तो अगर एफएसएच और एलएच का लेवल कम होगा तो फॉलिकल बनेगा ही नहीं ना वापस से, तो ये फॉलिकल बनेगा ही नहीं और अगला मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू ही नहीं होगा।
Yes sir.
पर मैंने ये कहा है कि अगर ये कॉर्पस लुटियम आगे जाके टूट जाएगा, ये तो आगे जाके ब्रेकडाउन ही हो जाएगा, किसमें? कॉर्पस
Albicans.
एल्बिकन में। तो ये तो कॉर्पस एल्बिकन मैंने बनाया, तो कॉर्पस एल्बिकन थोड़ी ना प्रोजेस्टेरॉन सिक्रेट कर रहा है। अगर प्रोजेस्टेरॉन का सिक्रेशन बंद हो गया तो एफएसएच एलएच का लेवल बढ़ेगा कि कम होगा?
तो बढ़ जाएगा।
एफएसएच एलएच का लेवल बढ़ेगा, तो फिर से नया मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू होगा। आई बात समझ में?
Yes sir. Yes sir.
पर कॉर्पस लुटियम डीजनरेट कब होगा? अगर एचसीएल नहीं आया तो। अगर ये देखो यहां पे मैं लिख रहा हूं H human chorionic gonadotropin HCG, अगर ये एचसीजी नहीं आया तो ही कॉर्पस लुटियम डीजनरेट होके कॉर्पस एल्बिकन बनेगा।
पर अगर एचसीजी हार्मोन आ गया, जैसे कि तुम यहाँ पे देख भी रही हो कि इम्प्लांटेशन अगर होता है तो वो टाइम पे एचसीजी रिलीज होता है, तो एचसीजी रिलीज होगा तो क्या कॉर्पस लूटियम डीजनरेट होगा कि नहीं होगा बताओ?
No sir.
नहीं होगा तो प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट होता रहेगा, और प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट होगा तो एफएसएच एलएच हार्मोन सिक्रेट होगा क्या बताओ?
No sir.
एफएसएच एलएच सिक्रेट नहीं होगा तो नया मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगा क्या?
No sir.
इसके लिए प्रेगनेंसी में मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं आता है, पीरियड्स नहीं आता है, और पीरियड्स ना आना एक कंफर्मेशन है कि उस वो प्रेग्नेंट है। अब समझ में आया?
Yes sir.
मतलब यही मैंने कहा था कि ये देखो, वही मैंने यहाँ पे कहा था कि कॉर्पस एचसीजी आया, एचसीजी की वजह से कॉर्पस लूटियम मेंटेन रहेगा। मैं वो भी लिख दे रहा हूँ, कॉर्पस लूटियम क्या रहेगा? मेंटेन रहेगा, वो टूटेगा नहीं। और ये कब तक मेंटेन रहेगा? शुरू के तीन महीने तक, नौ महीने में शुरू के तीन महीने तक कॉर्पस लूटियम मेंटेन रहेगा, और उसके बाद वो प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट करता रहेगा शुरू के तीन महीने तक, और जब तक प्रोजेस्ट्रॉन रहेगा तब तक अगला मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं आएगा और प्रेगनेंसी मेंटेन रहेगी। मतलब यूट्रस का वॉल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट लैक्स नहीं होगा, कुछ भी शेडिंग वेडिंग नहीं होगा। ये चीज समझ में आई निकिता?
Yes sir.
इसको नोट डाउन करो फटाक से। तो मैंने अभी आपको ये ट्रोफोब्लास्ट के बारे में बताया कि एंजाइम रिलीज करता है और ये एचसीजी हार्मोन आता है। और ये पता है ये एचसीजी का एक और काम है कि ये एचसीजी जो है, ये एचसीजी हार्मोन यूरिन में भी अपीयर होता है और ये एक प्रेगनेंसी इंडिकेटर है।
Yes sir.
जैसे कि आपने ऐड देखा होगा प्रेगा न्यूज करके, मैं यहाँ पे बताता हूं आपको, प्रेगा न्यूज करके ऐड है, उसमें क्या होता है, एक ऐसा किट होता है और ये किट के ऊपर ऐसे रिसेप्टर लगे होते हैं। ये सारे रिसेप्टर जो है ये एचसीजी के रिसेप्टर है, ठीक है। किसके रिसेप्टर्स है ये?
HCG.
हम्म, और इसके ऊपर से यूरिन पास करते हैं। तो अगर यूरिन में एचसीजी है तो वो एचसीजी बाइंड हो जाएगा इस रिसेप्टर के ऊपर और ये किट का कलर चेंज हो जाएगा। किट का जो कलर है वो सेम रहेगा कि चेंज होगा? कलर,
चेंज हो गया।
और ये इंडिकेट दे रहा है कि वो फीमेल क्या है,
प्रेग्नेंट।
क्योंकि एचसीजी तो तभी रिलीज होता है जब इम्प्लांटेशन होता है। देखो यहाँ पे जिस दिन इम्प्लांटेशन हुआ तभी एचसीजी रिलीज हुआ, और एचसीजी रिलीज होता है तो वो प्रेगनेंसी मेंटेन रहता है। तो एचसीजी जो है, इसके लिए मैं इसको कह रहा हूं कि it's a pregnancy indicator hormone. ये एक प्रेगनेंसी इंडिकेटर हार्मोन है ये, क्योंकि इम्प्लांटेशन बताओ फर्टिलाइजेशन पर होता है कि इम-, अ, ये सॉरी प्रेगनेंसी जो अचीव होती है, प्रेगनेंसी वो फर्टिलाइजेशन के दिन पे होता है कि इम्प्लांटेशन के दिन होता है?
इम्प्लांटेशन।
तो इम्प्लांटेशन होगा तभी तो एचसीजी रिलीज होगा, और एचसीजी रिलीज होगा वही कंफर्म देगा कि हाँ भाई वो फीमेल प्रेग्नेंट है। और एचसीजी आया तो उसके से कॉर्पस ल्यूटियम बताओ डीजनरेट होगा कि वैसे का वैसे ही रहेगा?
सर वैसे का वैसे रहा।
वैसे ही रहेगा। तो प्रोजेस्ट्रॉन शुरू के तीन महीने तक, वो नौ महीने में से शुरू के तीन महीने तक वो प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट करता रहेगा, और जब तक प्रोजेस्ट्रॉन रहेगा तब तक प्रेगनेंसी बरकरार रहेगी। तीन महीने के बाद जाके ये वाला कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट होगा। क्यों? क्योंकि तीन महीने के बाद तक, ठीक है, प्रेगनेंसी जो, जो है वो नौ महीने की है, नाइन मंथ की है। अब इसमें थर्ड मंथ, थर्ड या फोर्थ मंथ में जाके प्लासेंटा बनता है, ठीक है। प्लासेंटा ये क्या है? ये भी एक ऑर्गन है, ये एक टेम्पररी ऑर्गन है। इसके ऊपर हम नेक्स्ट Lecture में डिटेल में पढ़ेंगे कि प्लासेंटा क्या है। फिलहाल तीसरे महीने के बाद आफ्टर थ्री मंथ बोलना चाहिए मुझे, ठीक है, after three month placenta form, placenta बनता है। और जब प्लासेंटा बनता है तो वो अपना खुद का प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट करता है, खुद का सिक्रेट, अपना खुद का ये प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट कर रहा है। इवन एस्ट्रोजन भी सिक्रेट करता है। बहुत सारे हार्मोन है पर ये दो मेन। तो ये प्रोजेस्ट्रॉन अब जाके प्रेगनेंसी को मेंटेन करेगा।
मतलब प्लासेंटा टेक ओवर कर रहा है किसके फ़ंक्शन को? ओवरी के फ़ंक्शन को। क्योंकि बिफोर तीन महीना पहले प्रेगनेंसी के प्रोजेस्टेरोन कौन सिक्रेट कर रहा था? ओवरी के अंदर का
Corpus luteum.
Corpus luteum progesterone secrete कर रहा था। पर तीन महीने के बाद ओवरी के फ़ंक्शन को किसने टेक ओवर कर लिया?
Placenta.
तो मेरा तुमसे क्वेश्चन है कि देखो नाइन मंथ मतलब थ्री ट्राइमेस्टर नाइन मंथ बोलो मतलब क्या? थ्री ट्राइमेस्टर हर ट्राइमेस्टर में तीन महीने होते हैं। तो तुम चाहे नाइन मंथ बोलो या थ्री ट्राइमेस्टर बोलो मतलब एक ही है। क्योंकि एक ट्राइमेस्टर में तीन महीने आते हैं, दो ट्राइमेस्टर में छह महीने आएँगे और तीन ट्राइमेस्टर के अंदर नौ महीने आएँगे। तो मैं ये कह रहा हूँ, तुम्हारा क्वेश्चन है मेरा कि फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद अगर मैंने सर्जरी करके ओवरी निकाल दिया तो प्रेगनेंसी बरकरार रहेगी कि खत्म हो जाएगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। मैं दो ही ऑप्शन दे रहा हूँ।
प्रेगनेंसी बरकरार रहेगी।
हाँ क्योंकि प्लासेंटा बन चुका है तीन महीने के बाद और वो अपना खुद का प्रोजेस्ट्रॉन प्रोड्यूस कर रहा है और प्रोजेस्ट्रॉन तो प्रेगनेंसी मेंटेन करता है।
Yes sir. Yes sir.
तो याद रखना कि तीन महीने के बाद अगर सर्जरी करके ओवरी निकाल भी दिया तो भी प्रेगनेंसी पे कुछ भी असर नहीं होगा। आ गई बात समझ में?
Yes sir.
ये बहुत फ़ेमस क्वेश्चन है, इस चैप्टर से आता है और बहुत लोगों को नहीं आता है तो ये चीज़ याद रखना। वही उसको समझाने के लिए ये चीज़ बताई है। और एक चीज़ और यहाँ से चीज़ याद रखना कि ये जोना पेलुसिडा जो है, ये हैचिंग कब होता है? कौन से दिन पर?
आठवें दिन पर।
हाँ पाँच से छह या छठे या सातवें दिन पर हैच। छठे या सातवें दिन पे बन जाता है, घूमता है, आठवें दिन के आसपास हैचिंग होती है इसकी, तब जाके इंप्लांटेशन होता है। पर जब तक जोना पेलुसिडा होगा इंप्लांटेशन नहीं होगा।
नहीं होगा।
तो जोना पेलुसिडा एक्चुअली मदद कर रहा है। अगर मेरा, मैं मैं अगर बोल रहा हूँ कि अगर मान लो कि जोना पेलुसिडा हैच हो गया दूसरे या तीसरे दिन पे हैचिंग हो गई, या मान लो कि पांचवें दिन पे हैचिंग हो गई, जोना पेलुसिडा अगर गलती से हैच हो गया तो इम्प्लांटेशन जो है वो फेलोपियन ट्यूब में ही हो जाएगा। यहां देखो ये वाला, ये फेलोपियन ट्यूब में इम्प्लांटेशन हो जाएगा। और अगर फेलोपियन ट्यूब में जाके टच हो गया तो उस टाइप के प्रेगनेंसी को बोलते हैं एक्टोपिक प्रेगनेंसी। मैं यहां पे लिख रहा हूं, छठा, यहाँ ये स्लाइड खाली है कि मैं लिख रहा हूं कि इफ जोना पेलुसिडा हैच हो गया, ठीक है, बिफोर सेवेंथ डे, सात दिन के पहले ही हैच हो गया, तो इम्प्लांटेशन फेलोपियन ट्यूब में ही हो जाएगा। और उस कंडीशन को हम कहेंगे, मतलब यूट्रस के अलावा कहीं पे भी अगर यहां पे इस कंडीशन को कहेंगे एक्टोपिक प्रेगनेंसी या ट्यूबल प्रेगनेंसी। तो इस केस में फेलोपियन ट्यूब को सर्जरी करके निकालना होगा और उस सर्जरी को हम बोलते हैं सैल्पिंजेक्टमी, that is the removal of fallopian tube. क्योंकि बच्चा ग्रो ही नहीं हो पाएगा, फेलोपियन ट्यूब तो इतना सा पतलो पतला सा होता है, बेबी अंदर ग्रो ही नहीं हो पाएगा। ये चीज समझा आप लोगों को?
Yes sir.
तो मैं कहीं ना कहीं कह सकता हूं कि जोना पेलुसिडा एक्टोपिक प्रेगनेंसी होने से बचा रहा है। इसके लिए जोना पेलुसिडा देखो नहीं हैच हुआ था, पर सातवें आठवें दिन पर जाके जब ब्लास्टोसिस्ट बन जाता है तो ब्लास्टोसिस्ट के अंदर बाहर के जो ट्रोफोसाइट्स के सेल्स के जो रॉबर सेल्स ऑफ रॉबर है, तभी जाके वो प्रोटियोलिटिक एंजाइम रिलीज करते हैं जो जोना पेलुसिडा को डाइजेस्ट करता है और वो बाहर निकलता है, जोना हैचिंग होता है।
तो ज़्यादा करके कॉमनली यही है कि जोना हैचिंग सातवें या आठवें दिन पर ही होता है, इसके लिए इम्प्लांटेशन आठवें दिन होता है, क्योंकि ट्रोफोब्लास्ट छठे या सातवें दिन बनता है। पर कभी कभार क्या हो जाता है कि जोना हैचिंग पहले ही हो जाता है और पहले ही जोना हैचिंग हो जाने के वजह से इम्प्लांटेशन हो जाती है एक्टो फेलोपियन ट्यूब के अंदर और उस केस में पूरे के पूरे फेलोपियन ट्यूब को सर्जरी करके निकालना होता है। ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, बहुत ही कॉम्प्लिकेट सिचुएशन हो जाता है वो टाइम पे। पूरा एक फेलोपियन ट्यूब निकालना होता है। तो दूसरा क्वेश्चन मेरा आपसे है कि एक फीमेल है जिसके अंदर पहली बार इंप्लांटेशन उसके फेलोपियन ट्यूब में हुआ, मतलब एक्टोपिक प्रेगनेंसी हुआ, तो उसके फेलोपियन ट्यूब को सर्जरी करके निकालना पड़ा, राइट?
Yes sir.
तो क्या वो अब वो दूसरी बार माँ बन पाएगी कि नहीं बन पाएगी, बताइए
सर बन सकते हैं।
कैसे बन सकती है? क्योंकि एक ही फेलोपियन ट्यूब को सर्जरी करके निकालोगे ना, एक तो अभी भी है कि नहीं?
Yes sir.
कितने फेलोपियन ट्यूब है? दो।
दो।
तो सीधी सी बात है, किसी एक ही फेलोपियन ट्यूब में इंप्लांटेशन हुआ होगा तो ectopic pregnancy at a time दोनों भी फेलोपियन ट्यूब में होती है कि एक? एक ही में होगी।
Yes sir.
Simple.
Yes sir.
Okay, अब यहाँ देखिए, हम्म, ये प्रोसेस देखो कि ये एक सेल, ये दो सेल, ये चार, ये आठ। अगर ये टाइम पे क्लीवेज कुछ ऐसा हुआ, ठीक है, मैं यहाँ पे बनाता हूँ, लास्ट टॉपिक है। अगर ये टाइम पे क्लीवेज कुछ ऐसा हुआ कि ये देखो, ये जाइगोट है, ये टू सेल स्टेज, ठीक है, ये four cell stage, no doubt, और मैं बाहर जोना पेलुसिडा बना रहा हूँ कि क्लीवेज कुछ ऐसा हुआ कि एक का दो बना, पर दूसरा जब डिवाइड हुआ तो जोना पेलुसिडा भी साथ में डिवाइड हो गया। दिख रहा है? ये पहला क्लीवेज डिवीजन, ये दूसरा, पर दूसरे के टाइम पे क्या हो गया कि जोना पेलुसिडा भी दो में डिवाइड हो गया,
Sir ये पॉसिबल है।
सेल डिवाइड हुए पर जोना पेलुसिडा भी दो में डिवाइड हो गया। तो ये यहाँ से एक नया एम्ब्रियो बनेगा और यहाँ से एक नया एम्ब्रियो बनेगा और ये दोनों के दोनों ट्विंस होंगे। ऐसे ट्विंस को हम कहते हैं मोनोजाइगोटिक ट्विंस।
Yes sir.
क्या बोलते हैं?
Monozygotic.
हम्म, मोनोजाइगोटिक ट्विंस मतलब जेनेटिकली आइडेंटिकल। ये लोग क्या होंगे? जेनेटिकली आइडेंटिकल होंगे। मतलब दोनों के दोनों या तो लड़के होंगे, दोनों के दोनों या तो लड़की होगी, पर लड़का लड़की नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे ये भी लिख रहा हूँ कि सेक्सेस आर सेम, दोनों के सेक्सेस जो होंगे वो सेम होंगे, इधर मेल और इधर फीमेल, या तो लड़का या तो लड़की, पर लड़का लड़की नहीं होगा, सेक्सेस डिफरेंट नहीं होंगे। पर मोनोजाइगोटिक ट्विंस में जेनेटिकली आइडेंटिकल तो है, बट फिर भी इनके आयरिस का पैटर्न डिफरेंट होगा। आयरिस पता है ना, आँखों में होता है,
Yes sir.
आयरिस का पैटर्न फिर भी इनका डिफरेंट होगा। इसके लिए आई स्कैनर जो होता है, आयरिस स्कैनर, वो यूज की जाती है। आयरिस का पैटर्न मोनोजाइगोटिक ट्विंस में भी अलग-अलग होता है। बोलो, बात समझ में आ गई?
Yes sir.
बट हाँ, फिंगरप्रिंट का पैटर्न सेम होगा दोनों में, क्योंकि जेनेटिकली आइडेंटिकल है, तो फिंगरप्रिंट का पैटर्न सेम होगा, बट आयरिस का पैटर्न अलग-अलग होगा। अब दूसरा केस में मैंने तुम लोगों को ये भी बताया था कि कभी-कभार क्या होता है कि ये ओवरी है और ये फेलोपियन ट्यूब है, और दोनों भी ओवरी से एग निकल जाती है। कभी-कभार दोनों भी ओवरी से एग निकल गया एट अ टाइम, मतलब ये वाले ओवरी से भी एग आ गया और ये वाले ओवरी से भी एग आ गया, और उसी टाइम पे स्पर्म आया, तो एम्ब्रियो भी कितने बनेंगे वो टाइम पे?
दो।
तो वो जो ट्विंस बनेगा वो ट्विंस को हम बोलेंगे डायजाइगोटिक ट्विंस, या उसको हम लोग फ्रेटर्नल ट्विंस भी बोलेंगे। इसको डायजाइगोट क्यों कह रहा हूं? क्योंकि दोनों अलग-अलग जाइगोट से बने होंगे। यहाँ पे मोनोजाइगोटिक क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि दोनों एक ही जाइगोट से बने थे।
Yes sir.
तो मोनोजाइगोटिक के केस में जेनेटिकली आइडेंटिकल होगा, बट डायजाइगोटिक के केस में जेनेटिकली अनआइडेंटिकल होगा। तो ये लोग जो होंगे, ये लोग जेनेटिकली अनआइडेंटिकल होंगे। मतलब सेम सेम दिखेंगे कि अलग अलग दिखेंगे?
अलग अलग।
हाँ, पर यहाँ पे सेम सेम दिखेंगे, मतलब राम लक्ष्मण, सीता गीता, ऐसा। तो ये जेनेटिकली अनआइडेंटिकल है, तो यहाँ पे सेक्सेस दोनों के या तो सेम हो सकते हैं या तो दोनों के दोनों अलग भी हो सकते हैं, कि एक लड़का एक लड़की भी हो सकता है, या दोनों भी लड़की हो सकती है, या दोनों भी लड़के हो सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक चीज लिख रहा हूं कि sexes may be different, sexes may be same और डिफरेंट, सेम भी हो सकता है या डिफरेंट भी हो सकता है, याद रखना।
Yes sir.
ठीक है, समझ में आई ये चीज?
Yes sir.
डाइजाइगोटिक ट्विंस क्या होता है, मोनोजाइगोटिक क्या होता है?
Yes sir.
एक और होता है जिसको हम बोलते हैं कंजॉइंट ट्विंस। कंजॉइंट ट्विंस का मतलब क्या होता है कि अगर <clears throat> कंजॉइंट ट्विंस मतलब कि जाइगोट के बाद मान लो यहाँ पे जैसे जोना पेलुसिडा है, जोना पेलुसिडा हैच हो गया, जोना पेलुसिडा क्या हो गया, हैच हो गया, और जोना के हैचिंग के बाद अगर दो बनते हैं ना तो वो लोग दोनों कंप्लीटली एक दूसरे से सेपरेट नहीं हो पाते। मतलब जोना हैचिंग के बाद अगर वो दो एक दूसरे से सेपरेट हो रहे हैं तो वो कंप्लीटली सेपरेट नहीं हो पाते। तो आपने ऐसे बेबी देखा होगा कि दो बच्चे पैदा हुए जिनके दोनों के सर जुड़े हुए, या दोनों के हाथ, या दोनों के वो जुड़े हुए, ऐसे ट्विंस को हम बोलते हैं कंजॉइंट ट्विंस। और पहला केस सियाम में दिखा था। सियाम एक जगह है थाईलैंड में, इसके लिए ऐसे ट्विंस को हम सियामीज ट्विंस भी कहते हैं। मैं इधर एक पॉइंट लिख दे रहा हूं उनके बारे में, ये देखिए, मैं यहां पे लिखता हूं, if sorry if blastomeres separate, अगर दोनों के दोनों ब्लास्टोमियर एक दूसरे से, अगर ब्लास्टोमियर सेपरेट हो रहे एक दूसरे से after zona hatching, after zona मतलब जोना हैचिंग के बाद अगर सेपरेट हो रहे हैं तो एक दूसरे से पूरी तरह से सेपरेट नहीं हो पाते हैं। इससे क्या होता है, कंजॉइंट ट्विंस होते हैं।
कंजॉइंट ट्विंस के, या इसको सियाम ट्विंस भी कहते हैं, सियामिस ट्विंस भी कहते हैं, क्योंकि पहला केस किधर दिखा था? सियाम करके एक जगह में दिखा था। फर्स्ट केस दिखा था सियाम में, जो कि थाईलैंड में है। इसके लिए कंजॉइंट ट्विंस को सियामिस ट्विंस भी कहते हैं, जिसमें शेयर्ड बॉडी ऑर्गन्स, शेयर्ड कुछ ऑर्गन्स शेयर किए जाते हैं। बोलो, ये समझ में आया Nikita?
Yes sir. Yes sir.
मैंने यही कहा कि अगर जोना हैचिंग के बाद अगर ब्लास्टोमियर एक दूसरे से सेपरेट हो रहे हैं तो वो ब्लास्टोमियर्स कंप्लीटली सेपरेट नहीं हो पाते, जुड़े रहते हैं, और उस केस में जो दो ट्विंस बनेंगे वो कंजॉइंट ट्विंस होंगे, या तो उनके सर, हाथ, पैर कुछ ना कुछ जुड़ा होगा, तो कोई ना कोई ऑर्गन शेयर करेंगे वो लोग। सो दे विल शेयर, मैं यहाँ पे इसे रब करके लिखता हूँ, they will share some body organs, कुछ बॉडी ऑर्गन्स शेयर करेंगे। ठीक है,
Sir ये ऑल टाइम के लिए होता है।
क्या चीज?
जो उनका शेयर मतलब जो उनके बॉडी जुड़े हुए होते हैं ऑल टाइम के लिए होता है उसके बाद।
हाँ, सर्जरी कर सकते हैं, पर वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होती है, लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है कि उनकी जान भी रिस्क पर होती है, तो सक्सेसफुल सर्जरी के चांसेस भी बहुत ही कम होते हैं उस केस में। तो देखो कैसा होता है ना कि कंजॉइंट ट्विंस है कि नहीं वो कैसे पता चलता है, अल्ट्रासोनोग्राफी करके एक test होता है जिसमें देखा जाता है कि बच्चे का साइज क्या है, कि मल्टीपल बच्चे हैं कि नहीं, बच्चे का हेल्दी है कि नहीं, बच्चा मूव कर रहा है कि नहीं।
Yes sir.
अल्ट्रासोनोग्राफी करके एक test होता है, फिर उसके बाद एमनियोसेंटोसिस करके test होता है। तो ये test में पहले ही पता चल जाता है कि बच्चा हेल्दी है कि अनहेल्दी है। तो अगर पता चला कि बच्चा अनहेल्दी है तो फीमेल को एबॉर्शन करने के लिए डॉक्टर रिकमेंड करता है। पर कई गांव देहाती के केस में वहां पे ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती है, अल्ट्रासोनोग्राफी, एमनियोसेंटोसिस जैसे, तो कुछ पता ही नहीं चलता है कि बच्चा कैसा था कैसा नहीं था। और जब वो पैदा हो जाते थे और पता चल जाता था कि अरे ये तो इनके सर जुड़े हुए, तो उस केस में लाइफ आगे साथ में बिताना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि चीजें एक साथ नहीं कर पाते वो लोग। समझ रहे हो आप चीज? सर्जरी जो है इसकी बहुत ही क्रिटिकल होती है, इसकी सर्जरी सक्सेसफुल होने के चांसेस के रेट बहुत ही कम होते हैं। समझ में आई है निकिता?
Yes sir.
तो आज हम इतना ही पढ़े हैं। हमने आज पढ़ा क्लीवेज डिवीजन, मैं इसका स्लाइड भेज दूंगा। लास्ट Lecture का मेरा नोट्स मिला था आपको, ये जो लिखा था बोर्ड पे मैंने,
No sir.
वो नहीं मिला था?
नो.
ठीक है, वो मैं भेज दूंगा। पर ये वीडियो तो, वीडियो का लिंक मिला था आपको?
Yes sir.
हाँ, तो आज के वीडियो का भी लिंक भेज दूंगा, और जो नोट्स है वो तो आपने लिखा ही हुआ है तो वो भी भेज दूंगा। तो आज हमने क्लीवेज डिवीजन डिटेल में पढ़ा है।
कि क्लीवेज डिवीजन क्या है, वो हमने डिटेल में पढ़ा है आज कि वो एसिंक्रोनस प्रोसेस है और सब साल एक साल डिवाइड नहीं होते, अपने अपने तरीके से डिवाइड होते हैं। तो आपको जरूरी नहीं है कि इवन नंबर का स्टेज मिले, ऑड नंबर का भी मिलता है। फिर हमने थोड़ा सा ये पढ़ा कि ब्लास्टोसिस्ट क्या होता है, इम्प्लांटेशन कैसे होता है, एचसीजी क्या होता है, ये एक प्रेगनेंसी इंडिकेटर हार्मोन है जो इंडिकेशन दे रहा है कि प्रेग्नेंट हो गई है फीमेल, जो कि यूरिन में अपीयर होता है।
Yes.
वो जो test मैंने आपको बताया था ना, वो जो test प्रेगा न्यूज वाला test मैंने आपको बताया था, जो
Yes sir.
उस test का एक नाम है, उसको हम बोलते हैं ग्रेविंडेक्स test. ये test का नाम है ग्रेविंडेक्स test, प्रेगनेंसी इंडिकेशन का test है ये, ठीक है।
Yes sir.
तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट Lecture में हम डिटेल में पढ़ेंगे प्लासेंटा के बारे में कि प्लासेंटा क्या होता है, कैसे बनता है, प्लासेंटा का क्या फंक्शन है और कैसे बच्चा बाहर निकलता है मदर के। बहुत ही बेहतरीन Lecture होगा वो। तो नेक्स्ट वीक मिलेंगे और इसी के साथ हम चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे।
Yes sir.
Thank you.